नमस्कार दोस्तों, ये देखिए आप mahyco 8030 हाइब्रिड सरसों। यह सरसों आज 40 दिन की होने वाली है और 40 दिन की स्थिति में इस सरसों को देखिए आप, और देखिए इसकी जो पौधा है उनके पौधों की, ये देखिए आप, ये पौधों का तना देखिए आप, इसके पत्ता देखिए, ये कितने बड़े बड़े इसके पत्ते और इसका तना देखिए आप, ये कितना मोटा तना और इसमें इतना गजब का फुटाव है। ये देखिए एक दो, एक ये तीन, ये इधर चार, ये पाँच, बहुत सारा फुटाव है इसमें। ये इस ये देखिए आप, ये इधर देखिए, ये ये पौधा देखिए, ये इतना जाड़ा, बड़ा गजब का इसके तने बने हैं। ये देखिए आप, ये इनकी स्थिति देखिए आप। ये फसल अभी 40 दिन की हुई है और 40 दिन की स्थिति में देख लीजिए आप mahyco 8030 हाइब्रिड सरसों। ये सरसों पानी भी सहन कर जाती है। इस वैरायटी की विशेषता है कि ये वैरायटी बोवनी से लगाकर कटाई तक 3 से 4 पानी, अधिकतर सरसों 3 पानी पीती है, ये 4 पानी भी पी सकती है। और इसकी जो सबसे बड़ी विशेषता है कि ये आड़ी बहुत कम पड़ती है, क्योंकि इसके जो तने हैं बड़े मोटे-मोटे रहते हैं और अच्छा जड़ें रहती है इसकी, और अच्छी गहरी जड़ें और अच्छा मोटा तना इसका रहता है, उसकी वजह से आड़ी कम पड़ती है। और उसके बाद इसकी एक और जो सबसे बड़ी विशेषता है कि जो अन्य दूसरी कंपनियों की जो सरसों है उसमें फलियों में बीज भराव के समय, जब बीज भराव होता है उसमें जैसे ही डालियों पर वजन पड़ता है तो वो डालियाँ टूटने लगती है, तो इसकी डालियाँ टूटती नहीं है। ये इसकी सबसे बड़ी विशेषता है और यही इसका उत्पादन बढ़ाती है। 6 कुंटल 7 कुंटल पर बीघा के हिसाब से इसका उत्पादन निकल जाता है अगर टाइम के अनुसार इसको बोया गया है, और अगर लगभग सही खेती इसकी की गई तो 8 कुंटल तक ये दम मार देती है। बाकी सामान्य रूप से 6 कुंटल उत्पादन बीघा का इसका निकलता है। पिछले साल हमने इसका साढ़े छः कुंटल, छः कुंटल, साढ़े छः कुंटल बीघा का इसका उत्पादन लिया है। बहुत अच्छी शानदार वैरायटी है mahyco 8030 हाइब्रिड सरसों। देखिए आप, बड़ी शानदार इसके पौधे देखिए, इस, इस स्थिति में इसके पौधे देखिए आप, ये, और बड़ा गजब का इसमें फुटाव है। ये देखिए, ये इसके पौधों की विशेषता है, ये देखिए पौधे, ये, ये इतना जाड़ा इसका तना है। और पत्ते देखिए आप, ये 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 देखिए पत्ता एक और दो, दो बेंत से भी ज़्यादा बड़े इसके पत्ते। ये देखिए आप, ये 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 देखिए आप इसका पत्ता एक और दो, ये ढाई बेती, ढाई बेत के तो इसके पत्ते हैं। और इसका देखिए तना इत, इतना जाड़ा तना, ये देखिए आप, ये ये देखिए आप तना, ये इतना जा इतना जाड़ा इसका तना है। और जब ये बड़ी होगी, बड़ी शानदार ये ग्रोथ करने वाली है, बड़ी अच्छी इसकी ग्रोथ चल रही है। और अभी जो दूसरी वेराइटियाँ हैं इस स्थिति में उनमें फूल निकल जाते हैं, पतले पतली सी शाखाएं निकल जाती है और फूल निकल जाती है। तो ये अभी अपनी ग्रोथ कर रहा है, फैलाव कर रहा है। देखिए आप ये, हालांकि अब शाम का समय है तो थोड़ा धुंधला होने लगा है, लेकिन देख लीजिए आप सरसों को, बड़ी अच्छी शानदार कंडीशन में mahyco 8030 sarso. अगर दोस्तों आप अगर आपने भी mahyco 8030 sarso लगाई है तो बताना कमेंट करके कि आपकी सरसों किस स्थिति में। नमस्कार।